ये जो पेज आप देख रहे हैं ये chemistry class 12 chapter 2 solution का पूरे शॉर्ट नोट हैं। इस एक पेज में मैंने पूरे चैप्टर का जूस निकाल के रख दिया है, चाहे वो कंसंट्रेशन टर्म्स हो, सॉल्युबिलिटी हो, हेनरी लॉज हो या फिर राउल्ट्स लॉ हो, ideal solution, non ideal solution और कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज। एक पेज में आपको काफ़ी सारी चीज़ें, जो भी NCERT का निचोड़ है वो पूरा अच्छे से मिल जाएगा। तो चलिए फटाक से हम इसको शुरू करते हैं, लास्ट तक बने रहिएगा, ये नोट्स भी मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा। ठीक है, तो हम यहाँ पर देख रहे हैं चैप्टर 2 सॉल्यूशन, कौन सा सॉल्यूशन। ठीक है, तो सबसे पहले हम बात करते हैं कंसंट्रेशन टर्म्स की, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। यहाँ पर हम पहले देखेंगे मोलरिटी। ठीक है, तो हमें पता होना चाहिए कि मोलरिटी एग्जैक्टली होती क्या है। तो मोलरिटी का फॉर्मूला क्या होता है, N solute upon V solution, मतलब कि mole of solute upon volume of solution. तो यहाँ पर जो वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन होता है उसको हम किस में लेते हैं, लीटर में लेते हैं। किस में लेते हैं, लीटर में लेते हैं। और मोलरिटी को हम रिप्रेजेंट करते हैं कैपिटल एम से। तो ये कंसंट्रेशन टर्म होगी, हमें समझ में आ गया कि मोलरिटी क्या होती है। अब इसके बाद हम बात करते हैं मोललिटी की। यहाँ पर इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं स्मॉल एम से, और इसका जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, N solute upon weight of solvent in KG. तो यहाँ पर ध्यान रहे वेट ऑफ सॉल्वेंट आता है ना कि सॉल्यूशन, और ये किस में होता है, केजी में होता है। तो मोललिटी का फॉर्मूला क्या हो गया, N solute upon weight of solvent in KG. उसके बाद नेक्स्ट कंसंट्रेशन टर्म है हमारी मोल फ्रैक्शन, काफी इंपॉर्टेंट है और बहुत सिंपल भी है। तो हमको मान लो एक्स ए, इसका जो फॉर्मूला है वो क्या है, X A equal to N A upon N A plus N B. यहाँ पर एक्स ए इसका मतलब क्या है कि मोल फ्रैक्शन किसके, ए के। तो यहाँ पर ए के मोल्स यानी कि दो कंपोनेंट मान, मान रहे हैं हम ए और बी किसी सॉल्यूशन में। ठीक है, अब ये जो ए है उसके मोल निकालने हैं, मोल फ्रैक्शन निकालना है, तो यहाँ पर इसके क्या आ जाएंगे, मोल्स आ जाएंगे, और डिनोमिनेटर में टोटल नंबर ऑफ मोल्स यानी कि इसके भी मोल और दूसरे कंपोनेंट के भी मोल। इसी तरीके से मोल फ्रैक्शन में बी का निकालना है तो इसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा, mole of B upon mole of A plus mole of B. ठीक है, N A plus N B. एक और इंटरेस्टिंग फैक्ट, ये जो एक्स ए और एक्स बी इन दोनों को यदि आप ऐड करोगे तो उसकी वैल्यू किसके बराबर आएगी, 1 के बराबर आएगी। आप ऐड करके भी देख सकते हो, उनको ऐड करोगे तो कट जाएगा। ठीक है, तो X A plus X B क्या होता है, 1। अब मास परसेंटेज, जैसा कि हमको नाम से ही अंदाजा लग रहा है, मास परसेंटेज यानी कि परसेंट वेट बाई वेट, तो weight of solute upon weight of solution into 100, यानी कि जो हमारा न्यूमरेटर है उसमें क्या आएगा, मास ऑफ सॉल्यूट, और नीचे क्या आएगा, मास ऑफ सॉल्यूशन इंटू 100। अब यहाँ पे यूनिट देखने की जरूरत नहीं है क्योंकि दोनों ही मास मास है, या ये ग्राम होगा तो ये ग्राम, ये केजी होगा तो ये केजी कट जाएगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा।
उसके बाद बात करते हैं हम mass by volume percentage. Mass by volume, तो ऊपर जो न्यूमरेटर है उसमें क्या आएगा हमारा मास ऑफ सॉल्यूट और नीचे क्या आएगा वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन। तो यहाँ पर जो मास ऑफ सॉल्यूशन है उस वो किसमें होगा, ग्राम में होगा, उसकी यूनिट क्या होगी, ग्राम होगी। और वॉल्यूम सॉल्यूशन किसमें होगा, एम एल में, इंटू हंड्रेड। तो इस तरीके से हम क्या निकाल सकते हैं, मास ऑफ वॉल्यूम परसेंटेज। उसके बाद एक और है हमारा वॉल्यूम परसेंटेज यानी परसेंट we by we. तो ये क्या होगा, V solute upon V solution, यानी कि सॉल्यूट का वॉल्यूम और सॉल्यूशन का वॉल्यूम इंटू हंड्रेड। समझ में आ गई? तो इस तरीके से हमारे कंसंट्रेशन टर्म कंप्लीट हो जाते हैं। उसके बाद हम चलते हैं सॉल्युबिलिटी पर, ठीक है। तो ये जो सॉल्युबिलिटी है, दो पॉइंट देखेंगे हम, एक तो गैस इन लिक्विड, दूसरा सॉलिड इन लिक्विड, यानी कि ये हमारा लिक्विड है, जब इसमें हम गैस सॉल्युबल करेंगे तब क्या होगा, और दूसरे लिक्विड में जब हम सॉलिड डालेंगे तब सॉल्युबिलिटी पे क्या इफेक्ट होगा। तो सबसे पहले बात करते हैं हम गैस इन लिक्विड की। तो देखो यदि हम प्रेशर की बात करें तो जब जब आप प्रेशर बढ़ाओगे सॉल्युबिलिटी क्या होगी, इंक्रीज, यानी कि ये हमारा लिक्विड है इसमें, ठीक है, और इसमें आप गैस सॉल्यू मतलब डाल रहे हो, तो जब आप इसका प्रेशर बढ़ाओगे तो सॉल्युबिलिटी गैस की क्या होगी, इंक्रीज, यानी कि pressure increase solubility increase, pressure decrease solubility decrease, pressure decrease solubility decrease. Simple सी बात थी, समझ में आ गई। यदि हम टेम्परेचर के साथ देखेंगे, टेम्परेचर का क्या इफेक्ट होगा गैस इन लिक्विड पे, ठीक है, सॉल्युबिलिटी का क्या इफेक्ट होगा, तो यदि आप इस केस में टेम्परेचर को घटाएँगे तो सॉल्युबिलिटी बढ़ेगी और टेम्परेचर को बढ़ाएँगे तो सॉल्युबिलिटी घटेगी। सिंपल सी बात थी। यहां पर अगेन एक हेनरीज लॉ जो कि काफी इंपॉर्टेंट लॉ है, उसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। तो हेनरी लॉ का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, P is equal to K H into X. इसका मतलब क्या है कि जो पार्शियल प्रेशर है गैस का वेपर फेज में, वो क्या है, प्रोपोर्शन होता है किसके, मोल फ्रैक्शन के। समझ में आ गया? पार्शियल प्रेशर क्या होता है, मोल फ्रैक्शन के प्रोपोर्शनल होता है। ये के एच क्या है, हेनरीज कांस्टेंट। सिंपल सी बात थी, हेनरीज लॉ भी हमें समझ में आ गया। अब बात करते हैं हम सॉलिड इन लिक्विड की। किसकी, सॉलिड इन लिक्विड की। तो प्रेशर का क्या कोई इफेक्ट होता है इस पे, तो इस पे प्रेशर का कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ता है। तो यहाँ पर हम टेम्परेचर की बात कर लेते हैं, इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर। तो दो केस हो सकते हैं रिएक्शन, या तो एंडोथर्मिक हो सकती है या फिर एक्सोथर्मिक। तो एंडोथर्मिक का केस आपको पता है कि डेल्टा एच क्या होता है, पॉजिटिव, और एंडो सॉरी एक्सोथर्मिक में क्या होता है, डेल्टा एच नेगेटिव। क्या कहा मैंने, एंडोथर्मिक में डेल्टा एच पॉजिटिव होता है और एक्सोथर्मिक में डेल्टा एच नेगेटिव होता है। तो जब हम यहाँ एंडोथर्मिक टेम्परेचर को बढ़ाएँगे तो सॉल्युबिलिटी भी बढ़ेगी, बट यहाँ पर उल्टा हो जाएगा, जब हम टेम्परेचर को बढ़ाएँगे तो सॉल्युबिलिटी क्या होगी, डिक्रीज होगी। क्या होगी, डिक्रीज। ठीक है, तो in case of endothermic solubility increase as temperature increase, but यहाँ पर जब हम टेम्परेचर बढ़ाएँगे तो सॉल्युबिलिटी क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी।
ठीक है, तो ये हमारा सॉल्युटिव वाली टॉपिक था, उसकी पूरी समरी थी। उसके बाद अगेन एक इंपॉर्टेंट लॉ जिसको हम बोलते हैं रॉल्स लॉ। क्या बोलते हैं? रॉल्स लॉ। तो ध्यान से पढ़िएगा क्या कहता है Raoult's law for a solution of volatile liquids. ठीक है, तो यहाँ पर जो हम बात कर रहे हैं वो वॉलेटाइल लिक्विड्स की बात कर रहे हुए। तो यहाँ पर जो the partial vapour pressure of each component in the solution is directly proportional to its mole fraction. तो पार्शियल वेपर प्रेशर होता है किसी कंपोनेंट का, क्या पार्शियल वेपर प्रेशर होता है किसी कंपोनेंट का, वो क्या होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है किसके, मोल फ्रैक्शन के, यानी कि P is directly proportional to mole fraction. अब जब आप यहाँ से इसको हटाएंगे तो यहाँ पर कांस्टेंट आ जाता है पी वन not. ये क्या है, प्योर वेपर प्रेशर है ऑफ कंपोनेंट एक्स वन। ठीक है, अब देखो ध्यान से, तो ये कुछ फॉर्मूला है राउल्ट्स लॉ के जो आपको पता होने चाहिए। कौन सा, P one is equal to P one naught into X one, P two is equal to P two naught into X two. यहाँ पर जो पी टोटल होता है वो क्या होता है, P one plus P two. क्या होता है, P one plus P two. अब पी वन की वैल्यू हमें पता है कितनी है, ये X one into P one naught, और पी टू की कितनी है, X two into P two naught, right. Further इसका एक और फॉर्मूला होता है जो पी टोटल है वो ये P one naught plus P two naught minus P one naught into X two, ये आप निकाल सकते हो यहाँ की वैल्यू पुट करके। ठीक है, in terms of X two निकालना है तो एक चीज करना, X one plus X two is equal to one होता है, है ना। तो यहाँ से एक्स वन क्या होगा, वन माइनस एक्स टू, तो एक्स वन की जगह क्या रख देना, वन माइनस एक्स टू रख देना, तो ये आ जाएगा। जब आपको एक्स वन के टर्म में लिखना है तो एक्स टू की जगह क्या लिख देना, वन माइनस एक्स वन लिख देना यहाँ, है ना। तो एक्स वन एक्स वन आ जाएगा दोनों जगह, तो वो एक्स वन के टर्म में आ जाएगी। अल्टीमेटली ये आपको याद होने आवश्यक है। उसके बाद हम बात करेंगे आइडियल सॉल्यूशन और नॉन आइडियल सॉल्यूशन। कहीं ना कहीं ये भी रॉल्स लॉ से रिलेटेड है। कैसे? जो सॉल्यूशन रॉल्स लॉ को फॉलो करते हैं, ओबे रॉल्स लॉ, उनको हम बोलते हैं आइडियल सॉल्यूशन, और जो नहीं करते हैं, do not obey Raoult's law, उनको हम बोलते हैं नॉन आइडियल सॉल्यूशन। क्या मेरी बात समझ में आई? हाँ सर, बिल्कुल समझ में आ गई। तो थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। तो आइडियल सॉल्यूशन में क्या पता चल गया कि वो रॉल्स लॉ को ओबे करते हैं, रॉल्स लॉ को फॉलो करते हैं, और जो सॉल्यूशन रॉल्स लॉ को फॉलो नहीं करते हैं वो क्या होते हैं, नॉन आइडियल सॉल्यूशन होते हैं, राइट, एकदम। अब देखो आइडियल सॉल्यूशन में डेल्टा एक्स मैक्स क्या होता है, जीरो। डेल्टा we क्या होता है, डेल्टा वी मैक्स क्या होता है, जीरो। इसके एग्जांपल क्या है, हेक्सेन एंड हेप्टेन। तो ये क्या था, ideal solution. But non ideal solution की बात करें तो वहां पर ये जीरो नहीं होते हैं, नेगेटिव पॉजिटिव होते हैं। अब इसको थोड़ा सा और डिटेल में देखते हैं। क्या ये जो नॉन आइडियल सॉल्यूशन है, क्या बात कर रहा हूं मैं, नॉन आइडियल सॉल्यूशन, ये फर्दर दो कैटेगरी में डिवाइडेड है। एक में तो क्या होता है, पॉजिटिव डेविएशन होता है रॉल्स लॉ से, और एक में क्या होता है, नेगेटिव डेविएशन होता है रॉल्स लॉ से। अब पॉजिटिव डेविएशन के केस में डेल्टा we mixer क्या होता है, जीरो, सॉरी पॉजिटिव है ना, पॉजिटिव डेविएशन है तो डेल्टा we mixer क्या होता है, पॉजिटिव, और डेल्टा एच मैक्स क्या होता है? पॉजिटिव। बट यहाँ नेगेटिव डेविएशन में दोनों ही क्या होते हैं? निगेटिव होते हैं। यहाँ पर यदि बात करें लार्ज पॉजिटिव डेविएशन की तो वो क्या आएगा? मिनिमम बॉइलिंग एजियोट्रॉप। और यहाँ पर लार्ज निगेटिव डेविएशन की बात करें तो वहाँ पर कौन सा पॉइंट आएगा? मैक्स बॉइलिंग एजियोट्रॉप। इनके एग्जांपल की बात करें तो इथेनॉल प्लस वाटर, क्या? इथेनॉल प्लस वाटर और H N O three plus water, ये किसका है? Ethanol plus water positive deviation का, और ये किसका है? नेगेटिव डेविएशन का। काफी इंपॉर्टेंट एग्जाम है या एग्जांपल है, ये आपको पता होना चाहिए। तो इस तरीके से हमारा राउल्ट्स लॉ भी कंप्लीट होता है। Then again important point, colligative properties. क्या? कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज। तो टोटल चार कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज हैं जिनके फॉर्मूला हमें अच्छे से याद होनी चाहिए। पहला है हमारा, आ, पहला है हमारा आर एल वी पी, इसको हम क्या बोलते हैं? Relative lowering in vapour pressure, right. तो P one naught minus P one upon P one naught is equal to W two into M one upon W M two into W one. इसको इस तरीके से भी लिख सकते हो, simple W two W one into M one M two, याद करने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट हमारा डेल्टा टी बी एन, उसके बाद है डेल्टा टी एफ। तो ये जो डेल्टा टी बी है इसको हम बोलते हैं एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट। क्या? एलिवेशन इन, ये बहुत मोटा है, बॉइलिंग पॉइंट। तो इसका फॉर्मूला भी आपको पता होना चाहिए, K B into thousand into W two upon M two into W one. उसके बाद हमारा डेल्टा टी एफ है, इसको बोलते हैं डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट। क्या बोलते हैं? डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट, ठीक है। तो इसका फॉर्मूला क्या है? के बी के एफ आ जाएगा, तो K F into thousand into W two upon M two into W one, simple सी बात। लास्ट होता है हमारा ऑस्मोटिक प्रेशर, जिसका फॉर्मूला क्या होता है? Pi is equal to C R T, C यहाँ पे एन अपॉन we है, ठीक है। यदि आप इस फॉर्मूले को कभी भूल भी जाओ तो P V equal to N R T करके देख लिया करो, वी को उधर पहुंचा दो, ठीक है, प्रेशर ऑस्मोटिक प्रेशर प्रेशर, तो एन अपॉन we क्या होता है? कंसंट्रेशन, तो पी इक्वल टू क्या आ गया? C R T. Simple सी चीज़ थी, समझ में सारी आ गई होंगी। बाकी आप इसको अच्छे से रिवाइज करते रहिएगा। और यहाँ पर एक ये चिड़िया भी नजर आ रही है आपको, है ना, तो कमेंट करके बताना ये चिड़िया कैसी लग रही है देखने में। अब देखो बहुत सारा कबाड़ा नजर आ रहा है, है ना, अभी इसमें। तो इसकी जो फ्रेश, अ, पीडीएफ है वो मैं आपको दे दूंगा टेलीग्राम ग्रुप में, तो नीचे डिस्क्रिप्शन को अच्छे से चेक कर लेना, जहां पर, या फिर आप टेलीग्राम पे भी चेक कर सकते हो Singh Sahab, ठीक है। तो आपको Telegram Channel मिल जाएगा जिसको ज्वाइन कर लेना, वहाँ पर काफ़ी सारी पीडीएफ्स वगैरह आती रहेंगी। यदि नहीं मिल रहा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है, उससे उसको ज्वाइन कर सकते हो। प्लस साहब ट्वेंटी ऐप को डाउनलोड कर लेना, वहाँ पे भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं। और यदि ये वीडियो आपको पसंद आ रहा है और आप चाहते हैं कि मैं बाकी चैप्टर्स के भी वीडियो बनाऊं इस टाइप से, यानी कि पूरे चैप्टर का जूस सिर्फ एक पेज में ही निकाल के आपको दे दूं, तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों तक शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिएगा, मुझे थोड़ा सा सपोर्ट मिलता है। ओके, तो फिलहाल के लिए हम समाप्त करते हैं इस वीडियो को, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, tata, take care.